हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है अमित कुमार और मैं आपके लिए लेके आया हूं ब्लड रिलेशन की थर्ड क्लास, जिसमें आप अगले 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस प्यारे से सेशन को। आज के इस प्यारे से सेशन का पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन दिया गया है, राजीव अतुल का भाई है। यहां पर राजीव अतुल का भाई है। सोनिया सुनील की बहन है। अतुल सोनिया का पुत्र है। अतुल सोनिया का पुत्र है। क्वेश्चन में अतुल को सोनिया का पुत्र कहा गया है और सोनिया सुनील की बहन है। सोनिया सुनील की बहन है यहां पर। तो ये बताइए कि राजीव का सोनिया से क्या संबंध है? राजीव का सोनिया से क्या संबंध है आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने है। फर्स्ट ऑप्शन है भतीजा, सेकंड ऑप्शन है पुत्र, थर्ड ऑप्शन है भाई और लास्ट ऑप्शन है पिता। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पुत्र, ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन दिया गया है कि सीता अशोक की भतीजी है। यहां पर सीता को अशोक की भतीजी कहा गया है। यहां पर आ जाएगा सीता का पिता और इसका भाई आ जाएगा यहां पर अशोक। सीता अशोक की भतीजी है। अशोक की माता लक्ष्मी है। अशोक की माता आ गई यहां पर लक्ष्मी। कल्याणी लक्ष्मी की माता है। यहां आ जाएगी कल्याणी। कल्याणी लक्ष्मी की माता है। कल्याणी का पति गोपाल है। कल्याणी का पति आ गया यहां पर गोपाल। पार्वती गोपाल की सास है। पार्वती गोपाल की सास है, मतलब वो कल्याणी की यहां पर क्या हो जाएगी? मदर हो जाएगी क्वेश्चन के हिसाब से। सीता का गोपाल से क्या संबंध है आपको बताना है। सीता का संबंध बताना है गोपाल के साथ।
तो जिस किसी को इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए इसका सही आंसर क्या रहेगा। चार ऑप्शन आपके सामने ये हैं। फर्स्ट ऑप्शन है great grandson daughter, great grandson daughter. Second option है Gopal is Sita's father, Gopal is Sita's father, मतलब कि गोपाल सीता का पिता है, तो पिता तो होगा ही नहीं, गोपाल सीता का पिता है। ऑप्शन नंबर बी तो कट हो गया। थर्ड ऑप्शन देखो, Sita is Gopal's great grand daughter, Sita Gopal की पड़नातिन है, हो सकता है अभी। ग्रैंड नाइस मतलब कि नातिन या पोती, तो ये भी नहीं होगा क्योंकि यहां पर क्वेश्चन जो है वो आपका फोर्थ जनरेशन फिफ्थ जनरेशन में चला गया है, फोर्थ जनरेशन फिफ्थ जनरेशन में चला गया है। तो आपको बताना है कि सीता का गोपाल से क्या संबंध है, तो इसका सही आंसर रहेगा आपका option number A, sorry option number C इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा। सीता गोपाल की पड़नातिन है, मतलब कि Sita is Gopal great grand daughter, option number C सही रहेगा। चलिए next question, question number third देखते हैं, इसमें क्या दिया गया है। सीता सुधीर की बहू है, सीता सॉरी सीमा, सीमा सुधीर की बहू है, सीमा यहां पर सुधीर की बहू है, यहां इसका हस्बैंड आ जाएगा और आपका यहां सुधीर आ जाएगा जो कि सीमा का। आगे बोल रहा है और रमेश की भाभी मोहन सुधीर का पुत्र है, और रमेश की भाभी मोहन सुधीर का पुत्र है। क्वेश्चन में मिस्टेक लग रही है यहां पर, क्वेश्चन में यहां पर मिस्टेक है, भाभी मोहन का पुत्र है, बहू है और रमेश की भाभी मोहन सुधीर का पुत्र है और रमेश का अकेला भाई सीमा और मोहन के बीच संबंध बताना है। क्वेश्चन में मिस्टेक है, इस क्वेश्चन को चेक करेंगे, अभी के लिए इस क्वेश्चन को रहने दीजिए आप लोग। क्वेश्चन में मिस्टेक है यहाँ पर, तो इस क्वेश्चन को आप लोगों ने अभी रहने देना, स्किप कर देना इस क्वेश्चन को। चलिए next question, question number fourth देखते हैं, क्वेश्चन क्या दिया गया है।
क्वेश्चन आपके सामने है कि रमेश एक, सॉरी, सुरेश एक आदमी का परिचय इस रूप में देता है कि उस स्त्री का पुत्र है, कि वह उस स्त्री का पुत्र है जो मेरी माता के पति की माता है। सुरेश का उस आदमी से क्या संबंध है आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है चाचा, सेकंड ऑप्शन रहेगा पुत्र, थर्ड ऑप्शन है कजन यानी कि चचेरा भाई, लास्ट ऑप्शन है पोता। तो जिस किसी को इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए इसका सही आंसर क्या रहेगा। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। क्वेश्चन में दिया गया था कि उस परिचय इस रूप में देता है कि वह उस स्त्री का पुत्र है। किसकी बात कर रहा है वो? सुरेश की बात कर रहा है। सुरेश की बात कर रहा है ये कि उस स्त्री का पुत्र है जो मेरी माता के पति, मेरी माता मतलब यहां आ जाएगी सुरेश की माता, इसका हस्बैंड यानी कि यहां आ जाएगा इसका पति, मेरी माता के पति की माता, यहां इसकी माता आ जाएगी। आगे बोल रहा है सुरेश का उस आदमी से क्या संबंध है, इसके पुत, इसका पुत्र बोल रहा है, यहां पर पुत्र आएगा ये। आपसे आपको बताना है कि सुरेश का उस आदमी से क्या संबंध है, सुरेश का संबंध बताना है इसके साथ। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट है चाचा, दूसरा पुत्र, पुत्र तो होगा ही नहीं, तीसरा चचेरा भाई भी नहीं होगा क्योंकि सेम जनरेशन की बात नहीं है, ना ही तो पुत्र होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि अंकल। चलिए next question, question number five देखते हैं। क्वेश्चन में क्या दिया गया है। क्वेश्चन आपके सामने है कि किसी फोटोग्राफ, किसी फोटोग्राफ में एक महिला की ओर संकेत करते हुए मीरा ने कहा। अब मीरा कह रही है संकेत करते हुए उसके पिता के एकमात्र पुत्र, मतलब कि मीरा अपने बारे में कह रही है। एक महिला की ओर संकेत करते हुए, महिला की ओर संकेत कर रही है मीरा कि उसके पिता, मतलब इस महिला के पिता के एकमात्र पुत्र, यहां आ जाएगा इसका पुत्र, की पत्नी मेरी सास है, इसकी पत्नी आ जाएगी यहां पर, अपनी सास की बात कर रही है तो वो सास कब होगी? तो ये सास कब होगी आपको बताना है। क्वेश्चन में बोला गया है कि पत्नी मेरी सास है, सास तब होगी जब इसके पुत्र के साथ उसकी शादी हुई होगी। यहां पर आ जाएगी मीरा। मीरा के पति का फोटोग्राफ वाली महिला से क्या संबंध है? मतलब इसका संबंध बताना है इस महिला के साथ क्या है, इस पुत्र का संबंध बताना है इस महिला के साथ क्या है। ऑप्शन है आपके सामने, फर्स्ट है भतीजा, सेकंड ऑप्शन है चाचा, थर्ड ऑप्शन है पुत्र और लास्ट ऑप्शन है फादर। तो जिस किसी को इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए कि इसका सही आंसर क्या रहेगा। आपको बताना है यहां पर कि मीरा के पति का फोटोग्राफ वाली महिला से क्या संबंध है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, option number A यानी कि भतीजा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए next question, question number six देखते हैं। क्वेश्चन में क्या दिया गया है। एक फोटो की ओर संकेत करते हुए विकास ने कहा वह मेरे दादा के इकलौते पुत्र की पुत्री है। अब क्वेश्चन में बोला गया है कि एक फोटो की ओर संकेत करते हुए विकास ने कहा, अब विकास कह रहा है तो विकास को ही हम यहां पर बना लेंगे क्वेश्चन में। मेरे दादा, यहां पर इसका पिता आ जाएगा और यहां पर आ जाएगा इसका दादा, के इकलौते पुत्र, पुत्र मतलब इसका विकास का पिता होगा वो, की पुत्री है। विकास का फोटो वाली लड़की से क्या संबंध है? तो इन दोनों के बीच का रिलेशन पूछ रहा है आपसे, तो इन दोनों के बीच का रिलेशन है, फर्स्ट ऑप्शन आपके सामने है पिता, सेकंड ऑप्शन है ब्रदर, थर्ड ऑप्शन है सिस्टर और लास्ट ऑप्शन है माता। विकास का फोटोग्राफ वाली महिला से संबंध बताना है, तो इसका तो ये भाई होगा, ठीक है, विकास का संबंध है इसके साथ ही इसका भाई है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए next question, question number seven देखते हैं क्या दिया गया है क्वेश्चन में। सुरेश की बहन राम की पत्नी है। सुरेश की बहन, यहां इसकी सिस्टर आ जाएगी सुरेश की, वो राम की पत्नी है, क्वेश्चन में ऐसे देके रखा है।
राम रानी का भाई है, राम रानी का भाई है, क्वेश्चन बोल में बोल रहा है ये। राम के पिता मधुर हैं, राम के पिता मधुर है, क्वेश्चन में ये दिया है। शीतल राम की दादी है, शीतल राम की दादी है। रीमा शीतल की पुत्र वधू है, रीमा शीतल की पुत्र वधू है। रीमा यहां आ जाएगी जो कि मधुर की वाइफ होगी। रोहित रानी के भाई का पुत्र है, रोहित रानी के भाई यानी कि राम का पुत्र है रोहित। रोहित सुरेश का क्या लगता है आपको बताना है। रोहित सुरेश का क्या लगता है आपको बताना है जल्दी से। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है brother in law, second option है पुत्र, थर्ड ऑप्शन है भाई, लास्ट ऑप्शन है भांजा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि भांजा। चलिए next question, question number eighth देखते हैं। क्वेश्चन में क्या दिया गया है? विनोद ने विशाल का परिचय अपने पिता की पत्नी के इकलौते भाई के पुत्र के रूप में करवाया। विनोद से किस प्रकार संबंधित है? विनोद से किस प्रकार संबंधित है? चलो देखते हैं क्वेश्चन में क्या बोला है। विनोद ने विशाल का परिचय करवाया। परिचय कौन करवा रहा है? विनोद करवा रहा है। किसके साथ? अपने पिता। चलो देखते हैं। विनोद ने विशाल का परिचय, तो विनोद को ही बनवा लेंगे, बना लेंगे यहां पर। विनोद, विनोद विशाल का परिचय अपने पिता की पत्नी, यहां पर इसका पिता आ जाएगा, पिता की पत्नी यहां आ जाएगी इसकी, ये, ये दोनों आपस में हस्बैंड वाइफ हो जाएंगे। के इकलौते भाई, अपने पिता की पत्नी के इकलौते भाई, मतलब इसका भाई आ जाएगा यहां पर, के पुत्र, इकलौते भाई के पुत्र, मतलब इसका पुत्र आ जाएगा यहां पर।
के रूप में कराया। विनोद से किस प्रकार संबंधित है? विनोद से ये किस प्रकार संबंधित है आपको बताना है। ऑप्शन है ममेरा भाई, सेकंड ऑप्शन है ब्रदर, ब्रदर तो होगा ही नहीं क्योंकि सगे भाई है नहीं, सन भी नहीं आएगा, सेम जनरेशन में है, अंकल भी नहीं होगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि कजन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। इसमें क्या दिया गया है। क्वेश्चन आपके सामने है कि अपने बच्चों में, अपने बच्चों में गंगा के विशेष प्रिय हैं। राम और रेखा, रेखा शरत की मां है जो अपने मामा मिथुन का बहुत प्रिय है। परिवार के मुखिया रामलाल हैं जिनके उत्तराधिकारी उनके बेटा गोपाल और मोहन हैं। गोपाल और गंगा 35 वर्ष से विवाहित हैं और उनके तीन बच्चे हैं। मिथुन का मोहन के साथ क्या संबंध है आपको बताना है। मिथुन का मोहन के साथ क्या संबंध है आपको बताना है। जल्दी से जिस किसी को भी इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए इसका सही आंसर क्या रहेगा। चलिए ट्राई करते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। राम और रेखा, रेखा शरत की मां है, तो यहां पर रेखा को बोला गया है कि वो शरत की मां है। राम और रेखा, रेखा शरत की मां है जो अपने मामा मिथुन का बहुत प्रिय है, जो अपने मामा मिथुन का बहुत प्रिय है, मतलब राम को कहा गया है। यहां आ जाएगा इसका मामा मिथुन। मामा तभी होगा जब ये राम की मदर आएगी यहां पर।
परिवार के मुखिया रामलाल हैं, जिनके उत्तराधिकारी उनके बेटे गोपाल और मोहन हैं। और गोपाल, इस क्वेश्चन को ना आप लोग स्किप कर दीजिए फिलहाल के लिए, क्वेश्चन में काफी ज्यादा मिस्टेक्स लग रही हैं। Question number nine, question number nine skip कर देना है आप लोगों ने फिलहाल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, question number ten. Question number ten क्या है कि राहुल और रोबिन भाई हैं। राहुल और रोबिन आपस में भाई हैं। प्रमोद रोबिन के पिता हैं। प्रमोद आ गया यहाँ पर रोबिन का पिता। शीला प्रमोद की बहन है। शीला यहाँ पर प्रमोद की बहन है। प्रेमा प्रमोद की भांजी है। प्रेमा प्रमोद की भांजी है। आगे बोल रहा है कि सुभा शीला की नातिन दोह, दोहती है। मतलब कि क्वेश्चन बोला है कि Sita is Pramod sister, Prema is Pramod niece. आगे बोल रहा है कि Subhash is Sheela's grand daughter, how is Rahul related to Subha. यहां पर प्रमोद, प्रेमा जो है वो प्रमोद की भांजी है। भांजी तभी होगी जब ये शीला की बेटी होगी। आगे बोल रहा है कि सुभा शीला की नातिन है। राहुल सुभा से, सुभा के क्या लगते हैं आपसे पूछ रहा है। यहां आ जाएगी सुभा, क्योंकि ग्रैंड डॉटर की बात करी है क्वेश्चन में। आपको बताना है कि इसका राहुल के साथ क्या संबंध है। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है ब्रदर, ब्रदर तो होगा ही नहीं, सेम जनरेशन में है ही नहीं। ममेरा भाई सेम जनरेशन की बात नहीं है, ये भी नहीं होगा, ना ही तो भांजा होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मामा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन दिया गया कि सविता ने एक लड़के का ये कहकर परिचय कराया कि वह मेरे मामा जी के पिता की एकलौती पुत्री का पुत्र है। लड़का सविता का क्या लगता है आपसे पूछ रहा है। चार ऑप्शन गिवन है आपके पास, भाई फर्स्ट ऑप्शन में, सेकंड ऑप्शन है पुत्र, थर्ड ऑप्शन है भतीजा और लास्ट ऑप्शन है दामाद। तो जिस किसी को इसका सही आंसर पता है जल्दी से बता दीजिए कमेंट करके कि इसका सही आंसर क्या रहेगा।
चलिए करते हैं इस क्वेश्चन को स्टार्ट। सविता ने एक लड़के का ये कहकर परिचय करवाया कि वह मेरे मामा जी के पिता, मेरे मामा जी मतलब यहां पर इसकी माता आएगी, इसका भाई आ जाएगा यहां पर, मतलब कि ये आ जाएगा सविता का मामा के पिता, यहां पर आ जाएगा इसका पिता जो कि सविता का होगा माम, नाना की इकलौती पुत्री, इकलौती पुत्री यानी कि इसकी माता है, का पुत्र है, पुत्र आ जाएगा यहां पर इसका। और आगे बोल रहा है कि लड़का सविता का क्या लगता है, ये बोल रहा है। इन दोनों के बीच के रिलेशन पूछ रहा है कि लड़का सविता से किस प्रकार संबंधित है, तो इसका भाई लगेगा ये, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन दिया गया है कि गोपाल ने गोविंद की ओर इशारा करते हुए कहा। अब गोपाल कह रहा है गोविंद की ओर इशारा करते हुए, इसका पिता, इसका पिता मतलब कि गोविंद का पिता, गोविंद, ये आ गया गोविंद, और गोविंद का पिता आ गया यहां पर। इसका पिता मेरे पिता का एकलौता पुत्र है, मेरे पिता का इकलौता पुत्र है, यहां पर आ जाएगा इसका पिता मेरे पिता का इकलौता पुत्र है, मतलब वो अपने बारे में ही बोल रहा है। गोपाल से गोविंद का क्या संबंध है? गोपाल मतलब यही होगा आपका, यही गोपाल होगा। इसका संबंध बताना है गोविंद के साथ। गोपाल से गोविंद का क्या संबंध है आपको बताना है। चार ऑप्शन है। फर्स्ट ऑप्शन है दादा, सेकंड ऑप्शन है पुत्र, दादा तो होगा नहीं, तीन जनरेशन की बात ही नहीं हो रही है, ग्रैंडसन भी नहीं हो सकता है। थर्ड ऑप्शन है पुत्र और लास्ट ऑप्शन है फादर। तो आपको क्वेश्चन में बताना था कि गोपाल से गोविंद का क्या संबंध है, तो इसका सही आंसर होगा फादर। अगर क्वेश्चन में पूछा होता कि गोविंद से गोपाल का क्या संबंध है, तो इसका सही आंसर रहता फिर पुत्र। क्वेश्चन के हिसाब से इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, पिता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपके सामने ये रहा। तो जिस किसी को भी ये क्वेश्चन करना है जल्दी से ट्राई कर लीजिए। क्वेश्चन दिया गया है कि प्रीति का अरुण नामक पुत्र है, प्रीति का पुत्र है यहां पर अरुण, राम प्रीति का भाई है। क्वेश्चन में देके रखा है कि राम प्रीति का भाई है। नीता की बी रीमा नामक पुत्री है। Neeta too as a daughter named Reema, कि नीता की बी रीमा नामक पुत्री है। यहां पर क्वेश्चन में नीता की बी राम रीमा नाम की पुत्री है, ये दिया गया है। इस लाइन को फिलहाल छोड़ दीजिए, आगे देखो, नीता राम की बहन है। नीता आ जाएगी यहां पर राम की बहन, मतलब वो प्रीति की भी बहन होगी। और जो लाइन छोड़ी थी यहां से कि नीता की रीमा नाम की पुत्री है, तो ये आ जाएगी यहां पर इसकी पुत्री रीमा। आगे बोल रहा है कि अरुण का रीमा के साथ क्या संबंध है, इनके बीच बताना है कि अरुण रीमा से किस प्रकार संबंधित है। चार ऑप्शन है आपके सामने। फर्स्ट ऑप्शन है भाई, सगा भाई तो होगा नहीं, मतलब ये ऑप्शन ही गलत हो जाएगा। भतीजा, भतीजा भी नहीं हो सकता, सेम जनरेशन की बात हो रही है। थर्ड ऑप्शन है मुसेरा भाई और लास्ट ऑप्शन है मामा या चाचा, तो ये भी नहीं होगा, मुसेरा भाई ये सही हो जाएगा option number C. Option number C इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं, इसमें क्या दिया गया है। क्वेश्चन है आपके सामने कि एक आदमी अपनी पुत्री का विवाह अपनी चाची के पुत्र के साथ करता है, उसका दामाद पहले उस व्यक्ति को कैसे बुलाता पुकारता था, ये क्वेश्चन है आपके सामने। <clears throat> तो जिस किसी को भी इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए कि इसका सही आंसर क्या रहेगा। चलिए ट्राई करते हैं इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन दिया गया था कि एक आदमी अपने पुत्र का विवाह अपनी चाची के पुत्र के साथ करवाता है, ये बोल रहा है। सबसे पहले क्या करेंगे, आदमी को बना लेते हैं यहां पर, ये आ गया आदमी, ठीक है। अपनी पुत्री, इसकी पुत्री आ जाएगी यहां पर, का विवाह अपनी चाची, यहां पर आ जाएगा इसका पिता, अपनी चाची के पुत्र के साथ। चाची तभी लगेगी जब इसका यहाँ पर भाई आएगा, इसके पिता का भाई आ गया यहाँ पर, और इसकी जो वाइफ होगी वे इसकी लगेगी चाची। इनके बीच का जो रिलेशन होगा वो ये है। आगे बोल रहा है चाची के पुत्र के साथ करवाता है वो, यहां आ जाएगा इसका पुत्र, उसका दामाद पहले उस व्यक्ति को कैसे बुलाता या पुकारता था, आपको बोल रहा है। अंकल तो बोलता होगा नहीं, गलत हो जाएगा ये। ना ही तो ब्रदर बोलता होगा, ये क्वेश्चन भी गलत हो जाएगा, ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। थर्ड ऑप्शन है फुफेरा भाई, ये भी नहीं होगा, फुफेरा भाई तो होगा, हो ही नहीं सकता है। नहीं, फुफेरा भाई क्वेश्चन में हो सकता है इसका आंसर, आंटी नहीं होगा, चाची नहीं होगा। तो इसका सही आंसर रहेगा option number C. Option number C इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा। ये बोल रहा था कि ये आदमी से किस नाम से पुकारता था, ये पूछ रहा है आपसे, तो वो उसको फुफेरा भाई, यानी कि फुफेरा भाई मतलब कि उसकी चाची का पुत्र है तो वो पुकार सकता है। तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 है कि रामू की माता ने रामू से कहा, मेरी माता का एक बेटा है। अब कह कौन रहा है? रामू की माता। रामू की माता ने रामू से कहा। अब कह रही है रामू की माता, तो यहां पर माता को बना लेते हैं। किससे कह रही है? रामू से, कि मेरी माता, मतलब इसकी माता आ जाएगी यहां पर, रामू की माता की माता आ गई यहां पर, का एक बेटा है, इसका एक बेटा है, मतलब कि रामू की माता का वो भाई होगा, जिसका पुत्र अच्युत है। इसका पुत्र आ गया यहां पर अच्युत। अच्युत का रामू के साथ क्या संबंध है ये बोल रहा है। संबंध बताना है इन दोनों के बीच का क्या है। अच्युत का संबंध बताना है रामू के साथ। ऑप्शन है मामा या चाचा हो गए नहीं क्योंकि सेम जनरेशन में या दोनों ही। ममेरा भाई सेकंड ऑप्शन है। थर्ड ऑप्शन है भाई, भाई भी नहीं होगा क्योंकि सगे भाई नहीं है ये, ना ही तो भतीजा होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 आपके सामने ये है कि रवि के पिता का एक पुत्र रोहित है। रवि के पिता, ये आ जाएगा रवि, और रवि के पिता आ जाएंगे यहां पर। रवि के पिता का एक पुत्र रोहित है, मतलब उसी का भाई होगा वो, जिसकी एक बुआ लक्ष्मी है। यहां पर आ जाएगी लक्ष्मी, जो कि रवि के पिता की बहन होगी, जिनके पति राव के ससुर, जिनके पति मतलब लक्ष्मी के पति की बात कर रहा है यहां पर, राव के ससुर मोहन है, इसका नाम दे दिया मोहन, इसका नाम गिवन है मोहन है। राव के ससुर है ये। ससुर कब होंगे? जब इनकी यहां पर बेटी आएगी कोई ना कोई, और यहां आ जाएगा राव, तब ये ससुर कहलाएंगे इसके। मोहन का रवि से क्या संबंध है आपको बताना है। मोहन का रवि के साथ क्या संबंध है आपको बताना है कि इन दोनों के बीच क्या संबंध है। तो जिस किसी को इसका सही आंसर पता लग गया जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है भतीजा, सेकंड ऑप्शन है दादा, दादा तो होगा ही नहीं, सेकंड, अ, दो जनरेशन की बात हो रही है, पुत्र भी नहीं होगा। थर्ड ऑप्शन है चाचा, तो चाचा भी नहीं होगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 16 का सही आंसर हो जाएगा आपका option number A. Option number A इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। तो इसमें दादा तो होगा नहीं क्योंकि तीन ही जनरेशन की बात ही नहीं हुई है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका गलत हो जाएगा, यहां पर बी आंसर इसका नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं। क्वेश्चन क्या है 17 कि विजय कहता है आनंद की माता मेरी माता की एकमात्र पुत्री है। विजय कह रहा है कि आनंद की माता जो है, ये आ गया आनंद, और आनंद की माता मेरी माता की एकमात्र पुत्री है। मेरी माता की एकमात्र पुत्री मतलब कि आनंद की जो माता है विजय उसका भाई हो जाएगा। यहां आ जाएगी इसकी माता बोल रहा है कि मेरी माता की एकमात्र पुत्री है, यानी कि आनंद की माँ। आनंद विजय से किस प्रकार संबंधित है? आनंद विजय से किस प्रकार संबंधित है? भाई तो होगा नहीं, ऑप्शन ए गलत हो जाएगा, फादर भी नहीं होगा, भांजा सेकंड थर्ड ऑप्शन है, लास्ट ऑप्शन है ग्रैंडफादर, ये भी नहीं होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, यानी कि भांजा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन नंबर 18 दे के रखा है इसने कि एक पुरुष का परिचय करवाते हुए एक महिला ने कहा, पुरुष का परिचय करवा रही है एक महिला, कह रही है कि इसकी पत्नी, मतलब कि पुरुष की पत्नी, एक पुरुष का परिचय करवाते हुए एक महिला, महिला ने कहा। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि पुरुष को ही बना लेंगे। इसकी पत्नी मतलब इसकी जो वाइफ होगी, मेरी माँ, यहां पर माँ आएगा, मान नहीं आएगा, मेरी माँ की इकलौती पुत्री है, मेरी माँ की इकलौती पुत्री है। महिला का पुरुष से क्या संबंध है आपको बोल रहा है। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है, भाभी या साली ये तो होगा ही नहीं, ये हो ही नहीं सकता है। सेकंड ऑप्शन है भाभ, वाइफ यानी कि पत्नी, ये भी नहीं होगा। थर्ड ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन है मौसी यानी कि बुआ। लास्ट ऑप्शन है सास। नहीं सॉरी, यहां पर पत्नी इसका सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि पूछ रहा है क्वेश्चन में कि ये महिला इस पुरुष से किस प्रकार संबंधित है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा वाइफ यानी कि पत्नी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 आपके सामने ये है। क्वेश्चन दिया गया है कि एक कैदी ने उससे मिलने, एक कैदी ने उससे मिलने आए लड़के का जेलर से परिचय कराते हुए कहा। अब कैदी जेलर से परिचय करवा रहा है एक लड़के का कि मेरा कोई भाई या बहन नहीं है, नहीं है। क्वेश्चन में बोल रहा है कि मेरा कोई भाई या बहन, मेरा कोई भाई या बहन तो नहीं है, नहीं ये लड़का मेरे पिता के पुत्र का पुत्र है, ना ही तो ये लड़का मेरे पिता के पुत्र का पुत्र है। लड़का उसका कौन है, लड़का उसका कौन है आपसे पूछ रहा है। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है।
भतीजा फर्स्ट ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन है पुत्र, थर्ड ऑप्शन है चचेरा भाई और लास्ट ऑप्शन है चाचा। तो जिस किसी को इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए इसका सही आंसर क्या रहेगा। क्वेश्चन में पूछ रहा है कि लड़का उसका कौन है, मतलब कि कैदी का। चलिए करते हैं इस क्वेश्चन को, कैसे करेंगे। कैदी बोल रहा है, कैदी ने कहा कि उससे मिलने आए लड़के आए लड़के का जेलर से परिचय करवाते हुए कहा कि मेरा कोई भाई या बहन नहीं है। मतलब कैदी की ना ही तो कोई भाई है ना ही तो बहन है, ना ही ये लड़का मेरा पिता, मेरे पिता का पुत्र है। ठीक है, मेरे पिता का पुत्र है ये बोल रहा है। आगे बोल रहा है लड़का उसका क्या लगता है, कंडीशन यही होगी कि इसका लड़का लगेगा वो, यानी कि आपका सही आंसर हो जाएगा पुत्र, ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन है ये आपके सामने, तो जल्दी से इस क्वेश्चन को ट्राई करिए और बताइए कि इसका सही आंसर क्या रहेगा। क्वेश्चन है कि माला की ओर इशारा करते हुए कला ने कहा वो मेरे भाई, कह कौन रहा है, कला कह रही है, वह मेरे भाई, तो मतलब कि कला का भाई आ जाएगा यहां पर, कि इकलौती बहन का पुत्र है। वह मेरे भाई की इकलौती बहन, मतलब अपने बारे में अपनी बात कर रही है वो, इकलौती बहन की पुत्री है, यहां पर आ जाएगी इसकी पुत्री यानी कि माला। माला का कला से क्या संबंध है आपसे पूछ रहा है। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है, माता तो होगी नहीं, थर्ड ऑप्शन है मौसी भी नहीं होगी, ना ही तो भतीजी होगी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि पुत्री। तो आज के सेशन में इतने ही क्वेश्चन थे आपके लिए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्लीज दबा दें। Thank you.